अस्सलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है मुहमद सुफ्यान और आपके अस्तक्बाल करता हूँ आपका अपनी यूडिप चैनल स्टूरिज बाय सुफ्यान पर और आज की शुरू करते हैं आज की वीडियो को पूरा जरूर देखिए वीडियो शुरू करने इस पहले आपसे इस रात में अल्ला करीम अपने उन बंदों को बख्ष देता है जो अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करके निक बन जाते हैं इसलिए इसे नजात के रात भी कहा जाता है क्योंकि इस रात हम अपने गुनाहों से तौबा करके जहन्नम से नजात का परवाना हासिल करते है यह अबादत की रात है इसलिए हमें चाहिए कि हम फर्ज नमाजों के पाबंदी करें और अपने आखिरत सवारने के लिए कुछ नफली अबादत करें क्योंकि अल्ला के दर्वार में बंदों के मरतबे नफल अबादतों के बदालत बढ़ते हैं सर्त यही है कि फर्जों में कोई कुटाही ना बढ़ती जाए अल्ला तौफीक दे तो इस रात दो रकाद नफल नमाज तहियतूल वजू की नियस से पढ़ें हर रकाद में अलहम्दों शरीफ के बाद एक बार ऐधल गुर्जी और तीन तीन बार कुलों विल्ला शरीफ पढ़ें सलाम फेरने के बाद एक सौ बार दुरूजर शरीफ पढ़ें अल्ला ने चाहा तो रोजी में बरकत होगी रंज गम दूर होंगे गुना बखसे जाएंगे तीसरा दो दो रकात के नियस से आठ रकात नफ्र पढ़ें हर रकात में अलहम्दो के बात पांच पांच बात कुलो अल्ला से ने पढ़ें इसकी बरकत से गुनाहों से पाक होंगे दुआएं कुबूल होंगे और बड़े सवाब के हगदार होंगे इसके अलावा और जो भी अबादत कर सके जरूर करें अस्तक्फिरुल्लाह रब्यमिन कुली जंबिम वातुबू इल्ये पढ़ पढ़ कर अपने गुनाहों से माफी मांगे ताकि करीम मौला अपने करम से गुनाहों को माफ फरमा कर जन्नत का हगदार बना दी इसके अलावा पंदरा तारीक की रात इबादत में गुजार कर दिन में रोज़ा रखें इस रोजे के बारे में अल्ह के रसूल ने फर्माया जो आदमी पंदरा सबान को रोजा रखेगा उसे जहन्नम की आग ना छो सकेगी जहन्नम की अजाब से महफूज रहेगा रब तबारक ताला हमें इस रात की कदर करने इस रात में अबादत करने और 15 ताइक को रोजा रखने की साधत नसीफ फर्माएं आमीन, लाहुमा आमीन दोस्तों सब्वे बरात 20 अबरेल को पढ़ रहा है और ये रात हमें सोने के बजाए अबादत में गुजारनी चाहिए सब्वे बरात आने से पहले इस वीडियो को हर जगा फैला दो